चलिए स्टूडेंट हम लोग Question नंबर फाइव को सॉल्व करते हैं। देखिए Question नंबर फाइव में क्या कहा जा रहा है स्टूडेंट, आप लोग Question को पढ़िए। इसमें देखिए क्या कहा जा रहा है, अभी हम लोग Question नंबर फाइव की बात कर रहे हैं स्टूडेंट। तो चलिए आप लोग फाइव को देखिए, सॉल्यूशन क्या हो जाएगा फाइव नंबर का। इसमें क्या कहा जा रहा है, एक ऐसे बेलन की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। हमें क्या निकालने में ऊंचाई निकालनी है, h is equal to what, जिसका आयतन 1.54 मीटर क्यूब हमें आयतन दिया गया। आयतन कितना दिया गया है, 1.54, लिख दीजिए जो जो दिया गया है आप लिखते चलिए, 1.54 मीटर क्यूब, जिसके आधार का व्यास 140 सेंटीमीटर है। आधार का व्यास यानी कि जो हमें डी दिया है वो 140 सेंटीमीटर दिया गया है स्टूडेंट, ठीक है। तो त्रिज्या क्या हो जाएगी, त्रिज्या व्यास की आधी यानी कि डी अपॉन टू, डी का मान कितना है 140, और 140 का बटा दो कर देंगे, 140 का बटा दो कर दीजिए, देखिए क्या हो जाएगा, दो एक के दो, दो सते चौदह, तो हमारे पास क्या आ गया 70 सेंटीमीटर। यहाँ पर देखिए आयतन हमें किसमें दिया है, मीटर में, और यहाँ पर त्रिज्या किसमें दी गई है, सेंटीमीटर में। तो सेंटीमीटर से मीटर में चेंज कर देते हैं। मीटर में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, 100 से भाग दे देंगे, 100 से भाग दीजिए, देखिए क्या हो जाएगा, हमारे पास आ जाएगा 0.7 मीटर। त्रिज्या क्या है, किसमें आ गई, मीटर में आ गई। चलिए अब हमें बेलन की ऊंचाई निकालनी है, तो हम लोग बेलन के आयतन का फॉर्मूला जानते हैं। लिखिए बेलन का आयतन हमें दिया भी गया, तो हम लोग बेलन के आयतन का फॉर्मूला लगाएंगे। लिखिए बेलन का आयतन, तो स्टूडेंट बेलन का आयतन क्या होता है, आप लोग फॉर्मूला बताइए। अगर हम लोग बेलन के आयतन की बात करें तो बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच, और यहाँ पर देखिए मैं बेलन का आयतन दिया गया, कितना दिया गया है, 1.54 मीटर क्यूब हमें बेलन का आयतन दिया गया है। पाई का मान क्या होता है, बाईस बटे में सात आर स्क्वायर, और आर हमारा कितना देखिए 0.7, हमने इसको मीटर में चेंज कर दिया ना, तो लिख दीजिए 0.7 इंटू में 0.7 इंटू में एच, और एच का मान हमें क्या करना है, निकालना है। ठीक बच्चों, चलिए अब हम एक काम करते हैं, यहाँ पर दशमलव को हम लोग हटाते हैं। कैसे हटाएंगे, दोनों तरफ आप 100 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है, दोनों तरफ 100 से मल्टीप्लाई करिए, तो यहाँ पर 100 से मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए दशमलव दो अंक इधर शिफ्ट हो जाएगा, तो हमारे पास आ जाएगा कितना, चौवन। यहाँ पर देखिए बाईस बटे में सात, अब देखिए यह 100 से मल्टीप्लाई करना है तो इसको हम 10 से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको 10 से, तो 10 दाम कितना हो जाएगा 100, तो इसको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं 10 से, तो हमारे पास 7 आ गया। अभी एक 10 बचा है हमारे पास, और जो 10 बचा है उसको इससे मल्टीप्लाई कर देते हैं, ठीक है। इस तरीके से हमारे पास आ गया एच। अब आप लोग सोच रहे होंगे कैसे आया, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं हमने दोनों तरफ 100 से मल्टीप्लाई किया, ठीक है, 100 से गुणा किया दोनों तरफ, यह सौ से हमने इधर मल्टीप्लाई किया, सौ से इधर, तो सौ को हम दस गुणे दस लिख सकते हैं, एक दस से इसको मल्टीप्लाई कर दिए, एक दस से इसको। चलिए अब इस सेवन से सेवन को काट दीजिए, काट दिया हमने। चलिए अब देखिए क्या हो जाएगा, हमें एच निकालना है, तो यहाँ पर ये जो बाईस गुणे सात है इधर मल्टीप्लाई के साथ है, इधर भेजेंगे भाग के साथ हो जाएगा। तो यहाँ पर लिखिए एक सौ चौवन और यहाँ पर बाईस गुणे सात क्या है मल्टीप्लाई के साथ, तो यहाँ पर आएगा किसके साथ हो जाएगा, भाग के साथ हो जाएगा, इंटू में सात इज इक्वल टू एच। देखिए बाईस सत्ते क्या होता है स्टूडेंट, एक सौ चौवन। तो चलिए एक स्टेप और लिख दें आपके लिए, यहाँ पर लिखिए एक सौ चौवन, बाईस को सात से मल्टीप्लाई करिए, सात दूनी चौदह के चार हासिल एक, सात दूनी चौदह एक पंद्रह, इज इक्वल टू एच. तो यहाँ से एक सौ चौवन हमारा एक सौ चौवन से कट जाएगा और स्टूडेंट जो ऊंचाई है वो हमारी क्या आ गई है, वन मीटर, क्योंकि ये हमें हमने किसमें कर लिया था, मीटर में। तो ऊंचाई हमारे पास क्या आ गई है, ऊंचाई हमारे पास आ गई है वन मीटर। तो लिखिए यहाँ पर आ गया वन, तो लिखिए अतः ऊंचाई h is equal to one metre है। लिखिए h बराबर वन मीटर। ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। आप लोग लिख दीजिए अतः ऊंचाई h is equal to, अतः ऊंचाई h is equal to one metre. तो स्टूडेंट इस तरीके से ये जो हमारा क्वेश्चन था हमने इसको हल कर लिया है। तो चलिए आप लोग पढ़ते रहिए, अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए स्टूडेंट आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.